नमस्कार साथियों, आप सभी को दुर्गाष्टमी की बहुत बहुत बधाई। दोस्तों, यह दिलचस्प बात है कि असुरों के विरुद्ध काली दुर्गा के साथ मिलकर युद्ध करती है और यह ध्यान रखना चाहिए क्योंकि एक अकादमिक परिसर के पैम्फलेट कहते हैं कि Durga Puja is the most controversial racial festival where a fair skinned beautiful goddess Durga is depicted brutally killing a dark-skinned native called Mahishasur. Mahishasur, a brave, self-respecting leader, tricked into marriage by Aryans. They hired a sex worker called Durga, who enticed Mahishasur into marriage and killed him after nine nights of honeymooning during sleep. मात्र असुरों का रंग काला होता है या काले रंग का होने से वह असुर हो जाता है? ये कहाँ तय किया गया है? क्या इस तर्क से काली ही असुर नहीं हो जाती? शनि और यम और चित्रगुप्त वो असुर नहीं हो जाते, अंगिरा ऋषि असुर नहीं हो जाते, स्वयं भगवान राम और कृष्ण असुर नहीं हो जाते, शिव असुर नहीं हो जाते। जिन्होंने काली दुर्गा की संयुक्त लड़ाई की यह कथा पुराणों में कही, वे अवश्य ही त्रिकालज्ञ रोग रहे होंगे। उन्हें मालूम था कि बटुक भैरवों के देश में विद्यार्थियों के ऐसे भी दुर्दिन आएंगे जब यूरोपीय रेसिज्म को bharat का बना दिया जाएगा और मात्र रंग के आधार पर सुर और असुर का निराकरण कर लिया जाएगा। मैं इस तरह के पैम्फलेट को श्रद्धा के अपमान के आधार पर नहीं लेता, भले ही वे उसी उद्देश्य से निकाले गए हों। मेरा तो ये कहना है कि यदि किसी की अश्रद्धा है तो वह भी उसका उतना ही अधिकार है जितना किसी को श्रद्धा का अधिकार। पर मुझे दुख इस बात पर होता है कि अकादमिक परिसरों में मूर्खता का यह कैसा घटाटोप चल रहा है। इन सरलीकरणों में यहाँ के युवा उलझते हैं। इन्हें नहीं सिखाया गया वैसे जैसे जोसेफ कैंपबेल अपने विश्वविद्यालय में सिखाते हैं, पुराने विश्वासों को, पुराने रूपकों को, पुराने प्रतीकों को, उनके अर्थ बताते हैं वे। दुर्गा या काली की उपस्थिति यहाँ bharat में ऐसी नहीं पढ़ाई जाती। इन्हें उनके अनुभव का अर्थ जानने की जिज्ञासा भी नहीं दी गई है। ये कोई ईश्वर नामक अमूर्त प्रत्यय नहीं है दुर्गा कि जिनमें किसी विद्यार्थी का यह मत हो कि उसे नहीं जाना इन अमूर्तताओं में। ये सगुण देवी देवता हैं। ये सगुण इसलिए कहे जाते हैं कि ये इतिहास के क्रम में अपनी भूमिका कहीं ना कहीं निभाते हुए दिखाई दिए हैं। अभी तो ये स्थिति है कि अपने तिरस्कार में भी वे उन्हें माने हुए हैं। मानते हैं कि दुर्गा हुई तो हैं, और एक भले ही सेक्स वर्कर के रूप में सही, उनके अस्तित्व का तो स्वीकार करते हैं। आज़ादी से पहले वो युवा थे जो इन देवियों में bharat माता को देखते थे।
और आज़ादी के बाद ये युवा हैं जो उनमें किसी सेक्स वर्कर को देखते हैं। शाक्त लोग वैश्या में भी देवी को देखते थे। ये वो लोग हैं जो देवी में भी वैश्या को देखते हैं। इन्होंने bharat को कालों का ही देश समझ रखा है कि काले हैं तो नेटिव हैं, गोरे हैं तो आर्य हैं और बाहरी हैं। कितने आसान फार्मूले इन्होंने तय कर लिए हैं जिनके चलते एक ही घर में एक बच्चा नेटिव और दूसरा बच्चा आर्य हो सकता है रंग के आधार पर। एक ही घर में एक बच्चा असुर और एक बच्चा सुर हो सकता है। यह दरअसल कोशिश है bharat को एक गृह युद्ध में उलझा देने की। यह कोशिश है bharat के स्थायी निवासियों को एक दूसरे को बेदखल करने के बेजा कार्य में विन्यस्त कर देने की। और यह दृष्टि सरासर उपेक्षा करती है कि क्यों काली जगदम्बिका के साथ रही, कि इन लोगों को इस बात से कोई मतलब ही नहीं कि असुर भी काले हैं। उन्हें मतलब इससे है कि कौन सत्य के पथ पर है, न कि उसका रंग क्या है। ये देवियां कोष्ठकों वाली राजनीति में श्रद्धा नहीं करती हैं। ये देवियां सत्याचार को देखती हैं, गिरोहबंदी को नहीं देखती। अन्यथा ऐसे दुराग्रही परिसरों के ऐसे विश्लेषणों से, इन तथाकथित विश्लेषणों से ये सिद्ध होता है कि ये स्वयं भी किसी गिरोह का उत्पाद है।
यार Ajay, look at your dad. हम इस उम्र में ऐसे रहेंगे क्या?
बिल्कुल रहेंगे, अगर पापा जैसी सही प्लानिंग की तो।
जैसे कि?
मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलआईसी के जीवन अक्षय में, जो दे रहा है इमीडिएट और guaranteed annuity at regular intervals जिंदगी भर के लिए।
वाह, पर हमें तो इस एज तक वेट करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल नहीं, हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलआईसी के न्यू जीवन शांति में, जो हमें देगा डिफर्ड एन्युटी, मतलब कुछ साल बाद से रेगुलर इनकम।
आई सी।
LIC।
LIC के एन्युटी प्लान्स दे एन्युटी ऑप्शंस और नियमित इनकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी। एलआईसी हर पल आपके साथ।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news।